हलो दोस्तो नमस्कार दोस्तो यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तो आप देख रहें गार्डनिंग विज ससील कुमार के सब्सक्राइब दोस्तों आज मैं बताऊंगा कि सेनहरिया के बीज किस तासे आप निकाल के रखें और कहां उसके बीज होते हैं चलिए दोस्तों सुरू करते हैं वीडियो को कि यह साधा पेपर ले लिजेगा और यह देखे यह जो पीज सूख गया है पूरी तरिका से यह से नडिया के बीज है यह देखिए मैं इसे निकाल के यहां पर ले लेता हूं इस तासे ले लेता हूं और भी जहां जहां सूख गया है दोस्तों वहां वहां से बीज मैं इस तासे ले लेता हूं सब और इसे साप करके देखाऊंगा कि इसके बीज कहां पर होते हैं देखिए यह भी सूख गया है जब यह पेड में सूख जाएंगे दोस्तों तभी इसका बीज निकाल लिएगा ऐसे नहीं ऐसे बिल्कुल कच्छा रहेगा बीज इसका यह देखिए और इस तासे काजक लग दोस्तों जो मैंने आपको पिछले वीडियो में देखाया था उस समय इसमें फूल नहीं हुए थे अभी इसमें फूल होके भी सुख गये हैं और मैं यह देखाणाओं आपको कि आप इसके बीज को किस तासे रख सकते हैं यह अभी मैंने इसका बीज को इसे निकाला है और मैं इसका बीज को अब साप कर रहा हूं है कि यह उपर का जो है यह हटा दी जागा इसका कोई काम नहीं है इसके बीज निकल जाएंगे कि यह देखें दोस्तों इसके बीज है कि छोटे छोटे काले काले बीज है यही इसके बीज है दोस्तों आप इस बीज को बढ़िया से निकाल के किसी भी सीशे के बोतल में या सीशे के बरतन में आप बिलकुल रख सकते हैं इसके बीज बहुत अच्छे होते हैं बहुत सुंदर होते हैं आप देख पा रहे हैं इसको यह जो छोटे-छोटे काले-काले है यह एक यह बहुत कम भीन होते हैं यह देखें दोस्तो मैंने से नहरिया का बीज को और निकाला था, निकालके मैंने एक शीशी के बस्तन में रख लिया था, यह देखिए, और मैं अगले वीडियो में देखाऊँगा कि इसको किस ता शे रखें, और कैसे रखें, अभी मैं आपको इसमें डालके देखा रहा हूँ, किस ता से बीज होते हैं इसके, यह बिल्कुल इस्ता से सेनरिया के बज है ठीक है दोस्तो वीडियो अच्छा लगा तो ल्याइक किजैं सैर किजैं सबस्क्राइब किजैं और दोस्तो बेल घंटी बजाना ना भूले दोस्तो नमस्कार दोस्तो अगले वीडियो में मैं फिर मिलूँ Совет झाल झाल